क्लास में हम पढ़ेंगे इम्पैक्ट ऑफ जेट के बारे में। इम्पैक्ट ऑफ जेट का Introduction देखते हैं। The liquid comes out in the form of a jet from the outlet of a nozzle which is fitted to a pipe through which the liquid is flowing under pressure. ये पाइप हो गया, पाइप से क्या कनेक्टेड है? नोजल कनेक्टेड है, और ये क्या हो गया हमारा वाटर जेट। इस पाइप में क्या भरा हुआ है? वाटर भरा हुआ है। जब ये नोजल से बाहर आता है तो नोजल का कैरेक्टरिस्टिक होता है, ये वेलोसिटी को क्या करता है? बढ़ा देता है, और प्रेशर को क्या करता है? डिक्रीज़ करता है। तो यहाँ से जो वाटर निकल रहा है उसका वेलोसिटी क्या होता है? बहुत ज़्यादा रहता है। ये वाटर, इसको हम वाटर जेट भी बोलते हैं। तब तक फ्लो होगा जब तक मैं इस वाटर जेट के सामने कोई ऑब्जेक्ट ना रख दूँ। अब हम देखते हैं सेकेंड केस में, जब मैं ये वाटर जेट के सामने कुछ ऑब्जेक्ट रख देता हूँ। इफ़ सम प्लेट, ये प्लेट क्या हो सकता है? फिक्स्ड भी हो सकता है और मूवेबल हो सकता है in the path of the jet. अगर मैं किसी फिक्स प्लेट को या मूवेबल प्लेट को वाटर जेट के पाथ पे रखता हूँ तो क्या होता है? यहाँ पे से वाटर निकल रहा है, बहुत हाई वेलोसिटी से निकल रहा है, तो क्या करेगा? जब ये वाटर जेट प्लेट को स्ट्राइक करेगा, फिक्स प्लेट को स्ट्राइक करेगा, तो ये तो कांस्टेंट ही रहेगा यहीं पे, क्योंकि ये फिक्स्ड है। तो वाटर क्या करेगा? इस डायरेक्शन में चले जाएगा। तो अभी क्या हो रहा है इस कंडीशन में, जब वाटर जेट प्लेट पे जाएगा तो यहाँ पे प्लेट पे क्या लगाएगा? वो फोर्स लगाएगा। A force is exerted by the jet on the plate. Water jet के द्वारा एक फोर्स कहाँ पे लगाया जाएगा? प्लेट पे लगाया जाएगा। तो ये हो गया हमारा प्लेट, और वाटर जेट कैसे लगा रहा है फोर्स? यहाँ पे फोर्स एफ लगा रहा है। A force is exerted by the jet on the plate. Plate के ऊपर वाटर जेट के द्वारा फोर्स लग रहा है। सेकंड केस है हमारा क्या है? मूवेबल प्लेट है। वाटर जेट यहाँ से हाई वेलोसिटी से निकल रहा है, ये हाई वेलोसिटी से निकल रहा है, तो इस प्लेट पे टकराएगा। तो ये मूवेबल प्लेट है, तो ये पहले पोजीशन से कहाँ पे आ जाएगा? इस पोजीशन पे आ जाएगा। कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, कुछ वेलोसिटी से ये यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे भी वाटर जेट द्वारा प्लेट पे क्या लगाया जाएगा? फोर्स लगाया जाएगा। तो यहाँ पे भी प्लेट पे क्या लगेगा? फोर्स लगेगा। A force is exerted by the jet on the plate. This force is obtained from the Newton second law of motion और फ्रॉम इम्पल्स मूवमेंट इक्वेशन। जो फोर्स लग रहा है प्लेट पे उसको हम कैसे निकालेंगे? Newton second law of motion से निकालेंगे या फ्रॉम या फिर इम्पल्स मूवमेंट इक्वेशन से। तो इम्पल्स क्या होता है? इम्पल्स होता है चेंज इन मोमेंटम। इम्पल्स होता है चेंज इन मोमेंटम। ये मोमेंटम क्या होता है? मोमेंटम होता है product of mass into velocity. तो चेंज इन मोमेंटम क्या होगा? Initial momentum minus final momentum. तो इनिशियल मोमेंटम मान लेते हैं हमारा क्या है, mass into velocity, initial position के लिए वन दे दिया, माइनस फाइनल पोजीशन के लिए क्या हो जाएगा, मास इंटू वेलोसिटी, ये हो जाएगा हमारा सेकेंड पोजीशन के लिए। तो ये क्या हो गया हमारा इम्पल्स। तो फोर्स क्या होगा? फोर्स होगा, force equal to rate of change of momentum, rate of change of momentum in the direction of jet, in the direction of jet. तो ये हमारा फोर्स क्या हो जाएगा, change in momentum upon change in momentum upon क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा, equal to initial momentum, initial momentum minus final momentum upon time. तो इनिशियल मोमेंटम कितना होगा, मास इनटू इनिशियल वेलोसिटी, और फाइनल मोमेंटम क्या होगा, मास इनटू फाइनल वेलोसिटी। तो ये क्या होता है हमारा इम्पल्सिव फोर्स होता है। इसी इम्पल्सिव फोर्स को हम क्या बोलते हैं, force exerted by the jet on the plate in the direction of jet. Water के जेट द्वारा प्लेट पे जो फोर्स लगाया जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं, इम्पल्सिव फोर्स कहते हैं। Cases of impact of jet, ये हमारे सिलेबस में है जो हमको पढ़ना है। इम्पैक्ट ऑफ जेट, पहला है force exerted by the jet on a stationary plate. Stationary plate मतलब ये हो जाएगा फिक्स्ड प्लेट। क्वेश्चन में स्टेशनरी प्लेट भी लिखा रहता है और फिक्स्ड प्लेट भी लिखा रहता है। तो force exerted by the jet on a fixed plate when, जब हमारा प्लेट क्या रहेगा, वर्टिकल रहेगा, जेट के डायरेक्शन में ये वाटर जेट है जो नोजल से बाहर आ रहा है, ये हमारा प्लेट क्या रहेगा, वर्टिकल प्लेट रहेगा। इस केस में हमको फोर्स निकालना है, वाटर जेट वर्टिकल प्लेट पे कितना फोर्स लगाएगा। सेकंड, जब हमारा प्लेट क्या रहेगा, इंक्लाइन रहेगा। इंक्लाइन मतलब ये वाटर जेट हो गया, ये प्लेट क्या हो गया, इंक्लाइन हो गया। तो इस केस में वाटर जेट इंक्लाइन प्लेट पे कितना फोर्स लगाएगा उसको निकालना है। तीसरा प्लेट क्या रहेगा, कर्व रहेगा। कर्व मतलब ये प्लेट इस टाइप से कर्व रहेगा। ये हमारा वाटर जेट हो गया। ये जेट जब कर्व प्लेट से टकराएगा तो कर्व प्लेट पे कितना फोर्स लगाएगा उसको निकालना है। सेकंड है force exerted by the jet on a moving plate when plate is vertical. अभी जो केसेस पढ़े हम लोग वो कौन सा था, यहाँ पे का प्लेट क्या था, फिक्स्ड प्लेट था। ये सब जितने भी वर्टिकल प्लेट है, इंक्लाइन प्लेट है और कर्व प्लेट है, ये सब फिक्स्ड थे। इस केस में क्या होगा, प्लेट क्या रहेगा, वर्टिकल तो रहेगा और ये क्या रहेगा, इसका कुछ वेलोसिटी रहेगा। जैसे कि ये वाटर जेट हो गया, ये इससे टकराएगा तो यहाँ पे ये प्लेट का भी वेलोसिटी है, ये वाटर जेट का वेलोसिटी हो गया, ये प्लेट का वेलोसिटी, तो ये प्लेट क्या होगा, आगे बढ़ेगा थोड़ा, तो दोनों के बीच में क्या होगा, रिलेटिव वेलोसिटी आएगा। ठीक है, ये प्लेट का पोजीशन वन है वर्टिकल प्लेट का, टकराने के बाद प्लेट का पोजीशन टू है। इधर क्यों जा रहा है, इतना डिस्टेंस क्यों ट्रेवल कर रही है, क्योंकि ये मूविंग प्लेट है। और कौन से केस देखेंगे, जब प्लेट क्या रहेगा, इंक्लाइंड रहेगा। इंक्लाइंड प्लेट भी ऐसा रहेगा, ये भी मूविंग रहेगा, जैसे ही वाटर जेट से टकराएगा ये आगे बढ़ जाएगा, इसमें भी रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट आएगा। थर्ड है प्लेट क्या रहेगा, कर्व रहेगा। कर्व प्लेट भी ऐसा रहेगा, मूविंग कर्व प्लेट, इसका भी वेलोसिटी यू रहेगा। जैसे ही वाटर जेट इससे टकराएगा ये कर्व प्लेट कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करेगा और फ्लो के डायरेक्शन में आगे बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे कितना फोर्स लग रहा है, यहाँ पे कितना फोर्स लग रहा है, इतना फोर्स लग रहा है, ये फोर्स उसी को हमको इस केस में निकालना है जब हमारा प्लेट क्या रहेगा, मूविंग रहेगा। तो मेरे ख्याल से हमको सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है, इम्पैक्ट ऑफ जेट का introduction भी, इम्पल्सिव फोर्स क्या होता है, इसमें कौन सा प्रिंसिपल लग रहा है, सब समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे impact of impact of jet on a stationary plate, जब प्लेट हमारा क्या रहेगा, वर्टिकल प्लेट रहेगा। Okay, thank you.